जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आज मैं नवोदय विद्यालय के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने जा रहा हूं, जो कि आपके एग्ज़ाम जो कि 20 जनवरी 2024 का एग्ज़ाम है उसमें आ सकते हैं। जैसा बच्चों जानते हैं कि पुराने आए हुए प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और इस बार बच्चों सिलेबस काफ़ी कम कर दिया गया है, तो आपको हर एक तरीके से चैप्टर वाइज प्रश्नों को तैयार करना होगा। और चैप्टर वाइज अगर प्रश्न चाहिए तो बच्चों कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो इसी तरह के वीडियोस में मैं आए हुए जो प्रश्न हैं विधिवत समझाकर आपको बता दूंगा। बच्चों इसका व्हाट्सएप ग्रुप भी बना हुआ है, तो काफ़ी बच्चे जुड़े हुए हैं जो कि फ्री तैयारी कर रहे हैं। 2500 से ऊपर बच्चे जुड़े हुए हैं, फ्री तैयारी कर रहे हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और साथ ही साथ प्लेलिस्ट भी बच्चों मिल जाएगी, जिसमें मैंने 25 वर्षों के आए हुए प्रश्नों को विधिवत समझाया भी हुआ है। ठीक है, वो थोड़े पुराने वीडियोस हैं, अब मैं लेटेस्ट वीडियोस अभी बना रहा हूँ। तो ये जो क्वेश्चंस हैं बच्चों आपके अटल आवासीय विद्यालय जो कि यूपी में खुले हैं, बेहतरीन अटल आवासीय विद्यालय जो 18 मंडलों में खुले उनके लिए, ठीक है। और साथ ही साथ जो विद्या ज्ञान मुख्य परीक्षा की बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, 1 से 25 तक की संख्याओं का योगफल क्या होगा। अब देखिए इसमें क्या है, जैसे रहता है कि 1 से 5 तक की संख्याओं का योग क्या होगा, तो 1 में 2 जोड़ देंगे, फिर 3 जोड़ देंगे, फिर 4 जोड़ देंगे, फिर 5 जोड़ देंगे, उत्तर आ जाएगी। तो मान लीजिए संख्या आप 25 तक जोड़ने के लिए भाई समय काफ़ी लगेगा, तो उसके लिए बच्चों एक शॉर्टकट फॉर्मूला होता है, उसको आप याद कर लीजिए। ये फॉर्मूला है n into N plus one बटे दो। ठीक है, n क्या है यहाँ पर, n जिस भी संख्या तक हमें जोड़ना है वो आखिरी संख्या n है जिस संख्या तक हमको जोड़ना है। तो यहाँ वो संख्या क्या है, 25 है। ठीक है, तो n की जगह हमें देखिए 25 करना है। कई बच्चे जो नए बच्चे देख रहे हैं ध्यान रखिएगा, जो ब्रैकेट होता है जब हम जोड़ लेंगे इसमें 25 और एक 26 जब जोड़ लेंगे ब्रैकेट हटाएंगे तो जो भी संख्या यहाँ रहेगी उससे ये गुणा होगा, इसका आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो हम फॉर्मूला को लिख दे रहे हैं 25 ब्रैकेट 25 प्लस एक बटे दो। ठीक है, ये अब ये कितना आएगा 25, ब्रैकेट अब मैं खोल रहा हूँ तो 25 और एक कितना हो गया 26 बटे दो। अब इसको हम काट दे रहे हैं, टू वन जा टू, फिर ये देखिए आपको नहीं काटने आता तो अलग से आप भाग कर सकते हैं, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। पच्चीस और तेरह को अगर हम गुणा करते हैं बच्चों तो आएगा तीन सौ पच्चीस। ठीक है, तो ये उत्तर आया थ्री ट्वेंटी फाइव। तो किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो इस तरह से इस सवाल को बच्चों हल करना था। ये बच्चों ये बुक है राघव प्रकाशन की बुक है, ठीक है, जो कि नवोदय विद्याज्ञान और अटल आवासीय को लेकर बनाई गई है। तो आप इस बुक के ज़रिए जो भी आप है बच्चे अगर लेना चाहें तो ऑनलाइन ले सकते हैं। इसके बाद है 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसमें प्रत्येक अंक अलग अलग है। ये देखिए जवाहर नवोदय विद्यालय 2007। बच्चों एक चीज़ बता दूं मैं, इसी तरह के प्रश्न बदल के पिछले साल भी आए हैं, ठीक है, तो ये मत सोचिएगा कि पुराने प्रश्न हैं तो नहीं आ रहे हैं, यही बदल के सवाल आ रहे हैं। कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है। देखिए क्या होता है, इस सवाल में प्रत्येक अंक अलग अलग हैं, ठीक है, अलग अलग अगर चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लेनी होती तो हम चार बार नौ लिख देते। क्लियर है। अब हमें इसमें क्या करना है कि अंक अलग अलग होना चाहिए। मतलब देखिए ये इकाई दहाई वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, ये वाला अंक तो देखिए नौ रहेगा, कंफर्म है। इसके बाद वाले अंक जो हैं क्रमशः छोटे होते जाएंगे, छोटा करना है, इसको आप याद रखिएगा, तभी तो हम बड़ी संख्या बनेगी। नौ, नौ के बाद क्या आएगा आठ, आठ के बाद क्या आएगा सात, सात के बाद क्या आएगा छः। ठीक है, तो दूसरा ऑप्शन में इसलिए बच्चों nine eight seven six option number A बच्चों सही है। ठीक है, जिसमें भी प्रॉब्लम आप बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखिएगा या किस टॉपिक पे मुझे पढ़ाना है तो मैं वो भी आपको बता दूंगा। ये देखिए 2008 का आया हुआ है, सेवन जीरो वन टू तथा तीन से बनने वाली पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या। ये देखिए इस तरह के प्रश्न बच्चों आते हैं। अभी मैं लेटेस्ट देखता हूँ क्वेश्चन है तो इसमें दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए 2019 का है, क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा। बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी पाँच अंकों की संख्या, देखिए सब अब पाँच अंकों की इन्हीं अंकों से बनाना है, तो इसी कॉन्सेप्ट पे बच्चों ये सवाल आते रहेंगे, ये मत सोचिएगा कि कॉन्सेप्ट बदल जाएगा। ठीक है, अब ये देखिए जैसे ये वाला है, यहाँ पे भी आ गया, देखिए छः अंकों की छोटी से छोटी संख्या, तो इसी कॉन्सेप्ट पे सवाल आते रहेंगे, बस आपको समझना है। ठीक है, तो देखिए सवाल बदल के कैसे भी आ सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, इन अंकों से पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या बनानी है। अब पाँच अंक हमारे सामने दे दिए गए हैं, तो पाँच अंक जरूर होना चाहिए, ये याद रखिएगा। इसमें एक कॉन्सेप्ट है बच्चों, जैसे कि छोटी से छोटी हमें बनानी है, जैसे आप पाँच लिखे, पाँच के जीरो इधर लिखे तो क्या हो गया, पचास हो गया। कोई संख्या पाँच है, इसके जीरो अगर आप इधर लिख दिए तो इसका कोई भी मान नहीं होगा, इसको हम पाँच ही पढ़ेंगे। ठीक है, तो यही चीज़ हमें ध्यान देना है। इन अंकों में सबसे छोटा तो भाई जीरो है, लेकिन हम जीरो पहले नहीं रख सकते। क्यों? अगर जीरो पहले लिख देंगे तो इसको काउंट करेंगे नहीं, बाकी संख्या हम मान लीजिए चार हम संख्याएं रख रहे हैं, तो ये तो भाई पाँच अंकों के बजाय ये तो चार ही अंकों की संख्या हुई, क्योंकि जीरो को तो हमें गिनना नहीं है। इसलिए जीरो जब भी होगा पहली संख्या के बाद होगा, पहली संख्या के बाद होगा। तो ये क्या बोला है, पाँच अंक सबसे छोटी संख्या, इसमें देखिए सबसे छोटा अंक कौन सा है, तो एक है भाई। इसके बाद हम जीरो डाल देंगे। अब एक के बाद कौन छोटी संख्या है, दो है। दो के बाद कौन है, तो देखिए तीन है। तीन के बाद कौन है यहाँ पे, फिर सात है। तो दस हज़ार दो सौ सैंतीस, ten thousand two hundred thirty seven. तो यहाँ पर हम थर्ड का देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी में बच्चों ये ऑप्शन है ten thousand two hundred thirty seven.
अब क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है? अब इसमें से हमें अभाज्य संख्या बतानी है। बच्चों पुराने वीडियोस जितने हैं सब में मैंने बताया है कि आपको एक से सौ के बीच में जितनी भी अभाज्य संख्याएं होती हैं उसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप याद कर लेते हैं, टोटल पच्चीस हैं बच्चों अभाज्य संख्या, याद कर लेते हैं तो आपके सवाल एकदम चुटकियों में हल हो जाएंगे, नहीं तो आप उसमें परेशान हो जाएंगे। और अभाज्य संख्या क्या होती है आपको पता है, वह संख्या जो स्वयं से कटे और एक से कटे, ठीक है। तो यहाँ पर जो अभाज्य संख्या है वो है बच्चों संतानवे, नाइन्टी सेवन। ये देखिए दो हज़ार आठ में आया हुआ है। अब देखिए संख्याओं को लिखना, अब इकाई दहाई सैकड़ा वाला सबको पता है भाई कैसे लिखा जाता है, सोलह लाख आठ सौ तेरह। अब यहाँ देखिए सोलह लाख बोल दिया, इसके बाद हज़ार का इन्होंने कुछ नहीं बोला, ठीक है, हज़ार का कुछ नहीं बोला, इसके बाद बोला आठ सौ तेरह, ठीक है। तो हम देखते हैं कि दो स्थान इन्होंने खाली छोड़ दिए, एक तो दस हज़ार वाला, ठीक है, एक हज़ार वाला कुछ भी उन्होंने नहीं कहा, आठ सौ तेरह आखिरी में कहा है, ठीक है। तो कुछ भी नहीं इसमें सवाल में दिया हुआ है हज़ार की जगह, तो ये क्या हो जाएंगे, जीरो जीरो हो जाएंगे। तो सोलह लाख, लाख के लिए देखिए पांच संख्याएं होनी चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे दो जीरो आ गए, आठ सौ तेरह। तो काफ़ी आसान प्रश्न था, पांचवा का ती, तीसरा। इस तरह के बच्चों मैंने प्रश्न विधिवत समझाए हुए हैं पुराने वीडियोस में, तो आपको प्लेलिस्ट में जाकर देखना होगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने, संख्या दो सौ चौदह दशमलव पाँच छः में पाँच अंक का स्थानीय मान क्या होगा। देखिए हमने तो इन संख्याओं का पढ़ा है, ये इकाई है, ये दहाई है, ये आपका सैकड़ा हज़ार, इस तरह। दशमलव के बाद जो संख्याएं होती हैं बच्चों वो दसवां, वां वां सब में लगाना है, दसवां, सौवां, हजारवां, दस हजारवां, लाखवां, इस तरह से चलता है। तो बच्चों हमेशा याद रखिएगा जब भी स्थानीय मान की बात आए दशमलव के बाद वाली, तो असल में ये देखिए दशमलव लगाए, दशमलव हटाए तो क्या आया, दशमलव के बदले में एक, एक संख्या है तो जीरो, पाँच बटे दस तो पाँच दसवें, पाँच दसवें, ठीक है। और यही अगर छः का पूछता, छः का पूछता तब हम क्या करते कि दशमलव हटाते, कि एक आया, कितनी संख्या है, दो संख्या है, तो छः सौवां, ठीक है, छः सौवें। तो इस तरह से आपको करना था। तो अगला प्रश्न हो सकता है इस साल जो बदल के छः सौवें स्थान के लिए आ जाए, या इसके बाद एक और संख्या दे दे उसके लिए आ जाए, तो आप इस अगर समझ लेते हैं तो आप उसको आसानी से हल बच्चों कर लेंगे। मुझे लगता है इस बार ये प्रश्न आएगा बदल के, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का इसलिए बच्चों सी ऑप्शन सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्याओं का योगफल। देखिए इस तरह के अभी मैंने प्रश्न दिखाए, इक्कीस बाईस में आए हुए हैं, सबसे बड़ी और सबसे छोटी चार अंकों की संख्या। तो आपको पता है चार अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या होती है वो क्या होती है, चार बार नौ लिख दीजिए भाई, ठीक है। और चार अंकों की सबसे छोटी के लिए एक लिख के उतना जीरो दे दीजिए। क्या पूछ रहा है, का योगफल, योगफल मतलब जोड़, यही अंतर होता तो हम घटा देते हैं, ठीक है। योगफल के लिए नौ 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 और ये नौ और एक दस, ठीक है। तो किस ऑप्शन में है, सातवें का ऑप्शन नंबर बी बच्चों इसलिए सही है, ठीक है। अगर बच्चों ये पूरे प्रश्न आपको बताने हैं, विधिवत समझाने हैं जो अभी तक संख्या पद्धति से आए हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा तो मैं ज़रूर बता दूंगा। Thank you बच्चों, thank you.